हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं टेक्निकल कंपूर्ट क्लासेज और अभी तक कि आपने हमारी प्रिवेज वीडियो में सीखा एक्सल के अंदर इंसर टेब में पाइवर टेबल, टेबल, पिच्चर, सेप्स, स्मार्ट आट, स्कीन सोट, चार्ट, हाइपर लिंक और भी जितने भी उप्सन दिये वे हैं इन सभी का उजह हम एक्सल में कैसे करते हैं तो देखे फ्रेंट्स आज कि इस वीडियो में बताने वाला हूं एक्सल के अंदर टेक्स बॉक्स, हेलो फूटर, वाड़ आट और इसके बाद जितने भी उप्सन दिये वे हैं इन सभी का उज सा पाट है friends और इसके अंदर सबसे पहला option है हर पास tax box जो हमारा इस टाप से दिखाए देता है इसका जो काम होता है friends it is used to create a tax box in Excel sheet एक आपको tax box बना करके उसमें कोई भी काम करना हो तो उसके लिए आपको फिर tax box का यूच करना पड़ता है तो देखे friends यहाँ पर मैंने एक्जेंपल में दिया हुआ है यहाँ पर मैंने tax box का यूच करके तीन box बना रखाए friends first box में यहाँ पर मैंने simple tax type कर दिया और दूसरे में एक मेरे पिच्चे लगा दिया और इसका outline चेंज कर दिया और तीसे वाले tax box में tax type करके इसका background चेंज कर दिया friends तो इस तरीके से को भी आपको tax box बनाना हो एक्सल के अंदर तो आप यहाँ पर tax box का यूच कर सकते हैं अगर हमें tax box बनाना है friends तो हम कैसे बनाएंगे तो देखिए यहाँ पर ने दिया वा है insert type पर click करना है उसके बाद आपको फिर tax box पर click करना है और जैसी इस पर click करेंगे उसके बाद drag in page फिर आपको अपने page में जा करके उसको फिर drag करना है drag मतलब खीचना उसके बाद आप देखेंगे your tax box created फिर आपका tax box बनकर आ जाएगा और देखिए friends यहाँ पर दिया हुआ है type text या any other formatting in tax box से फिर आपको जो भी काम करना है friends तो आप असानी से कर सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पर किया हुआ है यह हमारा example है friends इस तरीके से कोई का step से दिखा देता है इसका जो काम हता है friends insert text, picture या date through header and footer and also apply to all pages in your Excel sheet तो देखिए friends जब भी आप header and footer का use करते हैं तो इसके थुरू आप कोई भी text, picture या date आप एक page पे apply करेंगे तो आपका वो सभी page पे apply हो जाता है और देखिए यहाँ पर header and footer दो अलग दोग पार्ट इन दोगर में क्या difference है तो यहाँ पर मैंने note में दिया हुआ है header apply only top of the page in Excel sheet जब भी आप header apply करते हैं तो यह आपका top में apply होता है यानि page के ऊपर और जब भी आप footer apply करते हैं friends तो यहाँ पर मैंने note में लिखा हुआ है footer apply only bottom of the page in Excel sheet यानि की footer जो आपका होता है page के नीचे यानि की bottom में और header जो आपका होता है page के top में तो आपको दोनों में reference समझ में आगे हो friends और देखिए अगर आपको header or footer का use करना हो तो कैसे करेंगे तो यहाँ पर मैंने step दिया हुआ friends सबसे पहले आपको insert tab पर click करना है उसके बाद फिर आपको header and footer पर click करना है और जैसी इ header या footer फिर आपको वहाँ पर header या footer क्या use करना है friends आप वहाँ पर use कर सकते हैं header या फिर footer और यहाँ पर example में दिया है friends आप वहाँ पर क्या के काम कर सकते हैं text type कर सकते हैं picture लगा सकते हैं या फिर date type कर सकते हैं और इसके लाबा आपको और भी कोई चीज़े apply करना हो तो आप असानी से कर सकते हैं, इतना करने के बाद फिर आपको क्या करना है friends, यहाँ पर दिया वा है, click anywhere in the seat, hidden footer जब भी आप अप्लाई करते हैं, फिर आपको उससे बाहर भी आना पड़ता है, तो seat में कहीं भी click करके, फिर आपको view tab पर click करना है, उसको फिर आपको nobel पर click करना आप hidden footer से बाहर आजाएंगे friends, तो इस तरीके से यहाँ पर हम hidden footer का use करते हैं, इसके बाद अगला option है हर पास word art है, जो हमारा step से दिखा देता है friends, इसका जो काम होता है, it used to insert text like 3D use word art, अगर आपको 3D type में कोई भी text type करना है friends, तो आप word art का use करके असानी से कर सकते हैं, और कैसे करेंगे friends, तो देखिए, सबसे पहले आपको insert type पर click करना है, उसके बाद फिर आपको word art पर click करना है, जैसी आप इस पर click करेंगे, select text format, format का मतलब है friends, वहाँ पर color आपको दिखाए देगा, कि किस type की color में आपको text लिखना है, उसके बाद फिर आपको text type करना है friends, तो जो भी आप text type करेंगे, तो आपका 3D में बनके आजाएगा, और देखिए friends, यहाँ पर मैंने एक note लिखा हुआ है, any change in text से, जो भी आपने text type किया हुआ है, उसमें आपको कुछ भी change करना हो, तो click format tab, एक आपका view tab के बाद है, यहाँ पर एक format tab आजाएगा friends, उसमें ज तो जो भी आपको change करना है, आप असानी से format tab में जा करके, जो भी आपको change करना है, आप भी कर सकते हैं, और देखिए friends, जब भी आपको word art का यूज करते हैं, तो कुछ यहाँ पर इस type text आपको लिखना हो, तो आप असानी से लिख सकते हैं, तो यह जो मैंने आपको text लिख formatted, तो देखिए friends, digital signature क्या होता है हमारा, जब भी आपे किसी school का कोई form feel करते हैं, form के last में सबसे नीचे लिखा होता है, कि वहाँ पर sign किसका होना है, teacher का, student का, principal का, या parents का, और देखिए, किसी भी bank का कोई form feel करते हैं, तो form के last में लिखा होता है, वहाँ पर signature किसका होगा, manager का, customer का, तो उसे हम बोलते हैं, digital signature, तो उस type का, कोई भी आपको digital signature बाना हो, तो उसके लिए आपको फिर signature line का use करना पड़ता है, और कैसे करेंगे friends, तो देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, सबसे पहले आपको insert tab पर click करना है, उसके बाद signature line पर click करना है, जैसी आप इस signature, जिसके अंदर आपको उसका नाम लिखना है, जिसके नाम से आप signature बनाना चाहते हैं, जैसे example मैंने आप एक नाम लिया हुआ है, सुमीत सकसेना, इसके बाद फिर लिखाए का friends, suggested signature, title, for example, manager, इसके अंदर आपको उसकी post देनी पड़ती है, इसके बाद last options होगा, आपका suggested signature email address है, आप email address दे भी सकते हैं, और नहीं भी दे सकते हैं, उसके बाद क्या करना आपको, okay, जैसे okay करेंगे friends, तो इस तरीके से आपका ही के, detail signature बनके आ जाएगा, तो देखें friends, इस तरीके से यहाँ पे हम signature line का use करते हैं, इसके बाद अगला option हमार पास, object का, जो हमारा staff से दिखा देता है friends, इसका काम क्या होता है, any other application से, install on the computer, open in Microsoft Excel, अगर आप Excel में काम कर रहे हैं, और उसके अलाबा, जैसे देखिए friends, आप Amazon में काम करते हैं, Powerpoint में काम करते हैं, या और भी applications, जो आपकी computer में installed है, तो उसमें जो भी हम काम करते हैं, वो हम Excel में नहीं कर सकते, त आपको अपको अपजेक्ट का यूजे करना परता है, और देखिए friends, यहाँ एक जेंपर में दिया हुआ है, एकसल के अंदर ही यापे MS Word, PowerPoint, Photoshop या any other applications, आपको अपन करना हो, तो उसके लिए आपको फिर अपजेक्ट का यूजे करना परता है, और कैसे करने friends, तो यहाँ में step दिया हुआ है, सबसे पहले आपको insert टेप पर किलिक करना है, उसके बाद फिर आपको object पर किलिक करना है, object पर किलिक करने के बाद, select application for open in Excel, फिर देखिए friends, जो भी आपका application computer में install होगा, वहाँ पर आपको फिर दिखा देगा, फिर आपको जिसे भी open करना है, उससे फिर क आपको select करना है, और select करने के बाद, फिर आपको ok करना है friends, और जैसी आप ok करेंगे, now you can work on another application, after open the application, फिर आपको application open हो जाएगा, open करने के बाद आपको जो भी काम करना है, आपको कर सकते हैं, तो इस तरीके से यहाँ पर हम object का यूज करते हैं friends, और इसके बाद दिखिए, अगला option हैं हर पास equations का, जो हमारा step से दिखा देता है, इसका जो काम होता है friends, insert common mathematical symbols, अगर आपको कभी भी Excel के अंदर कोई भी mathematical symbol चाहिए friends, तो उसके लिए फिर आपको equation का यूज करना पड़ता है, और कैसे करेंगे, तो यहाँ पर step दिखिए है friends, सबसे पहले आपको insert पर किलिक करना है, उसके बाद equation पर किलिक करना है, और जैसी इस पर किलिक करेंगे, select mathematical symbol under design tab, equation पर किलिक करने के बाद, view take के बाद, आपको यहाँ पर design tab दिखा देगा, फिर आप वहाँ पर जो भी आपको mathematical symbol चाहिए, आप design tab में जा करके असानी से आप ले सकते हैं, और इसके ब on your keyboard, कोई ऐसा symbol जो आपके keyboard पर नहीं है, आप symbol में जा करके ला सकते हैं, और देखें friends, किस type का symbol तो यहाँ पर दियावा है, such as copyright symbols, trademark symbol, paragraph mark symbols and unicode characters, तो इस type का कोई भी symbol आपको चाहिए, तो आप symbol में जा करके असानी से ला सकते हैं, और देखें friends, यहाँ पर मैंने कुछ symbol के ओम का symbol, aeroplane का या etc, बहुत सारे से symbols होते हैं, जो आपके keyboard पर नहीं है, तो आप symbol का इच करके असानी से symbol अपने access sheet में ला सकते हैं, और देखें friends, symbol लेने के लिए आपको करना किया है, सबसे पहले आपको insert पर click करना है, उसके पर आपको symbol पर click करना है, जैसी symbol पर click करेंगे choose symbol you want to insert, फिर आपको वहाँ पर बहुत सारे symbol आपको दिखा देगा friends, तो जो भी आपको symbol लेना है, आप वहाँ पर click करके आप असानी से ला सकते हैं, और इसके बाद मैंने आप एक note लिखा friends, insert all type of symbol, अगर आपको किसी भी type का symbol चाहिए, तो उसके रहे मैंने आपको अलग स जो हमारा इस type से दिखा देगा friends, तो आपको वहाँ पर लिखा होगा, times new roman, आपको इसको हटा करके, वहाँ पर आपको type करना है, क्या type करना है friends, wingdings, सिप इतना area, और wingdings type करने के बाद, फिर आपको क्या करना है, enter, जैसे आप enter करेंगे friends, now insert any type of symbol, फिर वहाँ पर आपको जि देगे friends, आज किस वीडियो में हमने सीखा, insert टेप के अंदर, यहाँ पर text box, header footer, word art, signature line, object, equation और symbol, आगे के नेस वीडियो हम सीखने वाले हैं, pale layout के अंदर, जितने भी option दिये वे हैं, इन सभी कभी हम Excel में कैसे करते हैं, और इसका हम practical भी सीखेंगे friends, क्योंकि Excel के अंदर, कोई भी टाटर बारने के बाद, उसको मपिंट कैसे करते हैं, वो सारा काम हमारा pale layout से ही होता है, तो आज करी इतना ही, अगर इस वीडियो में आपको कोई भी problem आता है friends, तो आप हमें comment कर सकते हैं, आपको 100% उसका answer देंगे, अगर आपको हमें वीडियो अच्छा लगे, त साथ साथे, bell icon button बटन देवाना ना भूलें, ताकि हमारी और भी latest वीडियो आते ही, आपको उसका notification सबसे पहले मिल सके, thanks